Good morning kids. Today we are going to learn in EVS book, chapter 5th, page number 35. School where I learn and play, है ना? तो what is school? School क्या है, है ना? तो और स्कूल में हम लोग क्या क्या लर्न करते हैं? तो I can now read and write bigger words and longer sentences. पहले से आप अब बड़े बड़े वर्ड लिखना सीख गए हो, बड़े बड़े सेंटेंसेस भी लिख लेते हो, आपको नंबर्स के बारे में पता चला है, है ना? आप बहुत सारी दुनिया के बारे में, वंडरफुल वर्ल्ड के बारे में आप जान पाए हो। इसके अलावा फोर मोर थिंग्स आपको लिखनी है जो आपने स्कूल में लर्न की है, जैसे I am learning about grammar, environment, games and respecting parents. जब टू ईयर पहले आपने स्कूल ज्वाइन की थी, आप प्ले स्कूल में थे, है ना, आप अदर टोडलर्स के साथ खेलते थे, फिर आप किंडरगार्टन में गए और अल्फाबेट लर्न करना शुरू किया। इसके बाद आप अभी प्राइमरी सेक्शन में हो, है ना? अभी आप कौन से सेक्शन में आ गए? प्राइमरी। जब आप सिक्स्थ में चले जाओगे तो आप सेकेंडरी सेक्शन में चले जाओगे, और आफ्टर टेंथ आप कहाँ जाओगे? हायर सेकेंडरी और जूनियर कॉलेज सेक्शन में चले जाओगे। तो जो आपने केजी में पढ़ता था और जो आप, आप प्राइमरी में पढ़ रहे हो, क्या उसमें कुछ डिफरेंट है? तो हाँ, डिफरेंट तो है, है ना। आपकी क्लास स्कूल के अंदर हर क्लास में एक सेक्शन है, हर सेक्शन में मैक्सिमम टेन चिल्ड्रन होते हैं। आप सेकंड क्लास में हैं और आप एक प्राइमरी स्कूल में जाते हैं। I go to a primary school. क्या आपकी स्कूल घर से दूर है या पास है? आप इसके बारे में डिस्कस कर सकते हो। आप स्कूल कैसे जाते हो इसके बारे में डिस्कस कर सकते हो, है ना। आप किस तरह से बिना पोल्यूशन किए स्कूल पहुँच सकते हो, जैसे साइकिल से या पैदल, है ना, पेरेंट्स के साथ पैदल, तो वो कहलाता है इको फ्रेंडली वे। तो यहाँ पर आपको घर से स्कूल तक का रास्ता ड्रॉ करना है कि आपके घर से कितनी स्ट्रीट्स में से होके, गली में से होके आप स्कूल पहुँचते हैं। फिर है आप स्कूल कब से कब तक जाते हैं? मंडे टू सैटरडे जाते हैं, है ना, और हर दिन एट पीरियड स्कूल में होते हैं। फिर आप यहाँ पर कोई भी एक दिन का टाइम टेबल लिख सकते हैं, है ना। यहाँ पर आपके पास है कि आप टोटल कितने आवर्स स्कूल में स्पेंड करते हैं, इसके बारे में डिस्कस कर सकते हैं। और आपको गुड मैनर्स क्या क्या चीजें सिखाते हैं। I learn to be polite. आपको पोलाइट होना चाहिए, सबको विश करना चाहिए, good morning, good afternoon, thank you, sorry, welcome, है ना, विश करना चाहिए। टॉक सॉफ्टली, धीरे बात करनी चाहिए, है ना। हमको मैजिक वर्ड्स यूज करने चाहिए, केयर और शेयर करना चाहिए, एक दूसरे की केयर करनी चाहिए, और अगर किसी के पास कोई चीज नहीं है तो उसके साथ हमको शेयर करना चाहिए। स्कूल रूल्स को ओबे करना चाहिए, हमेशा टाइम से स्कूल आना चाहिए, अच्छे से तैयार होकर के, है ना। और स्कूल की प्रॉपर्टी का भी हमको ध्यान रखना चाहिए, है ना। जैसे इस पिक्चर में अगर हम देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर कुछ लोग जो है वो गलत काम कर रहे हैं, कुछ लोग अच्छा काम कर रहे हैं, है ना। तो वो हम लोग इस पिक्चर में समझ सकते हैं और देख सकते हैं। फिर कितने रेसेस होते हैं, तो दो रेसेस होते हैं, एक फ्रूट ब्रेक होता है और एक लंच ब्रेक होता है। तो रेसेस में कुछ लोग अच्छा काम कर रहे हैं जैसे प्ले कर रहे हैं, कुछ लोग गलत काम कर रहे हैं जैसे ये फाइटिंग कर रहे हैं, तो ये रॉन्ग है, है ना।
इस तरह से बहुत सारे लोग आपकी स्कूल में होते हैं जो आपकी हेल्प करते हैं, जैसे टीचर्स, बाईजी, peons, watchman, gardener, office staff, principal, librarian, है ना, बहुत सारे लोग आपकी स्कूल में हेल्प करते हैं। ओके।